नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग महत्वपूर्ण दिवस एवं उनके विषय यानी कि थीम को जो है पढ़ेंगे, जो कि आपके current affairs के पार्ट से जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से एक प्रश्न जो है आपके UPPCS exam में जो है पूछा जा सकता है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं महत्वपूर्ण दिवस एवं उनके विषय यानी कि थीम। तो सबसे पहला जो है इसमें आप देख सकते हैं, इसको थोड़ा सा जूम करते हैं। तो सबसे पहला आपका विश्व पर्यटन दिवस, ये आपका 27 सितंबर 2020 को मनाया गया है। इसका थीम क्या था इस बार का? तो टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट इस बार का जो है थीम रहा है विश्व पर्यटन दिवस का। उसके बाद जो है अगला है अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस ये 21 सितंबर 2020 को मनाया गया है। इस बार का विषय क्या था? तो शेपिंग पीस टुगेदर अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस का थीम रहा है। तो याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस आपका 21 सितंबर को मनाया जाता है। अगला आपका अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, ये 8 सितंबर 2020 को मनाया गया है। इस बार का थीम क्या था? तो literacy teaching and learning in the COVID nineteen crisis and beyond इस बार का जो है थीम रहा है। तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस आपका 8 सितंबर को मनाया जाता है। अगला आपका अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, ये आपका 12 अगस्त 2020 को जो है मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। इस बार का थीम था youth engagement for global action. तो थीम भी जो है आपसे पूछा जाता है, तो याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस 12 अगस्त 2020 को मनाया गया है। इस बार का थीम था youth engagement for global action. अगला है आपका कि विश्व हेपेटाइटिस दिवस, ये 28 जुलाई 2020 को मनाया गया है। इस बार का थीम था हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर। नेक्स्ट आपका राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, तो ये आपका आर ओ ए आर ओ के एग्जाम में जो है पूछा गया था, थीम पूछा गया था इस बार। तो राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस ये आपका 29 जून 2020 को मनाया गया है। इस बार का थीम था sustainable developments goal 3 and 5। अगला आपका अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, ये आपका 21 जून 2020 को मनाया गया है। इस बार का थीम था yoga for health, yoga at home. तो थीम भी है, साथ साथ में आपको याद रखना है। अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस ये आपका 21 जून 2020 को मनाया गया है। इस बार का थीम था आपका yoga for health, yoga at home. Next है आपका कि विश्व शरणार्थी दिवस, ये आपका 20 जून 2020 को मनाया गया है। विषय क्या था? तो एवरी एक्शन काउंट्स इस बार का जो है विषय था विश्व शरणार्थी दिवस का। अगला है आपका विश्व रक्तदान दिवस, ये 14 जून 2020 को मनाया गया है विश्व रक्तदान दिवस। इस बार का थीम था सेफ ब्लड सेव्स लाइव्स।
तो याद रखिएगा थीम विश्व रक्तदान दिवस 2020 का थीम था सेव ब्लड सेव लाइव्स। उसके बाद नेक्स्ट आपका ये जो है इंपॉर्टेंट है विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून 2020 को जो है मनाया गया है। और पहले जो है टाइम फॉर नेचर के साथ इसका विषय रखा गया था, बाद में जो है सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी इसका थीम जो है रखा गया, थीम के साथ ये मनाया गया है। तो विश्व पर्यावरण दिवस का थीम क्या था? Celebrate biodiversity. नेक्स्ट है आपका विश्व दुग्ध दिवस, ये आपका 1 जून 2020 को मनाया गया है। इस बार का थीम था the twentieth anniversary of world milk day. अगला है आपका विश्व तंबाकू निषेध दिवस, ये आपका 31 मई 2020 को मनाया गया है। इस बार का थीम था protecting youth from industry manipulation and preventing them from tobacco and nicotine use. Next अब आपका अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, ये भी जो है आपका महत्वपूर्ण है, 22 मई 2020 को मनाया गया है। थीम क्या था? तो our solutions are in nature. याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट अब आपका विश्व रेड क्रॉस दिवस, ये आपका 8 मई 2020 को मनाया गया है। इस बार का थीम था hashtag keep clapping for the volunteers staff and everyone responding to COVID nineteen. Next अब आपका विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, ये 3 मई 2020 को मनाया गया है। थीम क्या था? तो journalism without fear and favour. अगला है आपका विश्व पृथ्वी दिवस, ये आपका 22 अप्रैल 2020 को मनाया गया है। थीम क्या था? तो क्लाइमेट एक्शन इस बार का थीम था विश्व पृथ्वी दिवस का। अगला आपका विश्व स्वास्थ्य दिवस, ये 7 अप्रैल 2020 को मनाया गया है। इसका थीम यानी कि विषय था support nurses and midwives. Next अब आपका विश्व जल दिवस, ये आपका 22 मार्च 2020 को मनाया गया है। तो थीम क्या था यानी कि विषय वाटर एंड क्लाइमेट चेंज विश्व जल दिवस 2020 का थीम था। अगला आपका अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 21 मार्च 2020 को मनाया गया है। इसका थीम था फॉरेस्ट एंड बायोडाइवर्सिटी। तो याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? 21 मार्च को। थीम क्या था 2020 का? तो फॉरेस्ट्स एंड बायोडाइवर्सिटी इसका थीम था। अगला आपका अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस इंपॉर्टेंट है, 8 मार्च 2020 को मनाया गया है। थीम क्या था? तो I am generation equality realising women's rights जो है इस बार का थीम था। अगला आपका विश्व कैंसर दिवस, ये 4 फरवरी 2020 को मनाया गया है। थीम क्या था? तो I am and I will इस बार का जो है थीम था। अगला आपका वर्ल्ड वेटलैंड्स डे यानी कि आर्द्र भूमि दिवस, तो ये 2 फरवरी 2020 को मनाया गया है। विषय था आर्द्र भूमि एवं जैव विविधता।
अगला आपका राष्ट्रीय मतदाता दिवस, ये 25 जनवरी 2020 को मनाया गया है। विषय था मजबूत लोकतंत्र के लिए चुनावी साक्षरता। अगला आपका अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, ये आपका 24 जनवरी 2020 को मनाया गया है। थीम था learning for people, planet, prosperity and peace. Next है विश्व हिंदी दिवस, तो विश्व हिंदी दिवस आपका 10 जनवरी 2020 को मनाया गया है। विषय था new world new India new Hindi. अगला है आपका कि मानवाधिकार दिवस, तो ये 10 दिसंबर को मनाया जाता है। तो मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर 2019 का थीम क्या था? तो youth standing up for human right. अगला आपका विश्व मृदा दिवस, ये आपका 5 दिसंबर 2019 को मनाया गया। तो थीम था stop soil erosion save our future. अगला आपका विश्व एड्स दिवस, तो 1 दिसंबर 2019 को मनाया गया। तो इसका थीम था कम्युनिटीज मेक द डिफरेंसेस. अगला आपका विश्व शौचालय दिवस, ये जो है पूछा भी गया है, 19 नवंबर 2019 को जो है मनाया गया। थीम क्या था? तो लिविंग नो वन बिहाइंड जो है विश्व शौचालय दिवस 2019 का थीम था। विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? तो 19 नवंबर को मनाया जाता है, याद रखिएगा। अगला आपका विश्व मधुमेह दिवस 14 नवंबर को मनाया जाता है और 14 नवंबर 2019 को मनाया गया विश्व मधुमेह दिवस का थीम था फैमिली एंड डायबिटीज। अगला आपका विश्व निमोनिया दिवस, तो ये 12 नवंबर को मनाया जाता है और 12 नवंबर 2019 को मनाया गया विश्व निमोनिया दिवस का थीम क्या था? तो healthy lungs for all. Next है आपका विश्व सांख्यिकी दिवस, तो ये आपका 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व सांख्यिकी दिवस 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। थीम क्या था 2019 का? तो better data better lives. Next अब आपका विश्व खाद्य दिवस, ये आपका 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। 16 अक्टूबर 2019 को विश्व खाद्य दिवस मनाया गया। थीम क्या था? तो our actions are our future 2019 का थीम था। और अगला आपका अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, ये आपका 11 अक्टूबर को मनाया जाता है। 11 अक्टूबर 2019 को मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस का थीम था girl force unscripted and unstoppable. तो याद रखिए अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस ये आपका 11 अक्टूबर को मनाया जाता है और राष्ट्रीय बालिका दिवस जो आपका हुआ है ये आपका जो है 24 जनवरी को मनाया जाता है। तो याद रखिए अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस यदि पूछा जाएगा तो 11 अक्टूबर को मनाया जाता है और राष्ट्रीय बालिका दिवस जो है वो आपका 24 जनवरी को मनाया जाता है। तो दोनों ही जो है याद रखिएगा आप लोग। तो ये था जो है आपका इम्पोर्टेंट दिवस और उनके जो है थीम। तो ये आपका एक प्रश्न जो है यहाँ से हमेशा पूछा जाता है, तो इसे आप याद रखिएगा जरूर। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों एग्जाम से पहले जो है इसे एक बार आप थीम और दिवस को जो है ज़रूर पढ़ के जाइएगा। एक प्रश्न जो है यहाँ से हमेशा पूछा जाता है, किसी कोई भी एग्जाम हो जो है यहाँ से एक प्रश्न हमेशा बनता ही है, तो इसे एक बार एग्जाम से पहले ज़रूर देख लीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।